Hello everyone, hope so guys are doing well. मैं हूं vjaht और Vaji TV पे एक दफ़ा फिर से आपको वेलकम करता हूं। हम लोगों ने अक्सर अपने स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी के किसी ऐसे रूम के बारे में स्टोरी सुनी होती है कि जिसमें कुछ ऐसा हुआ था जिसे परमानेंटली क्लोज़ कर दिया गया, और अगर उसे ओपन किया भी जाता था तो वहाँ सब जाने से डरते थे क्योंकि उनको लगता था कि वहाँ उनके साथ कुछ बुरा होगा। आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसे ही mysterious और horrifying rooms के बारे में बताने जा रहा हूँ। सो मज़ीद टाइम ज़ाया किए बगैर वीडियो को शुरू करते हैं। इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पे आता है सीक्रेट गॉर्गॉयल रूम। बहुत से लोग ऐसे हैं जब वो किसी नए घर में शिफ्ट हों और वहाँ से उनको डॉल्स मिले तो उनको देख के डर जाते हैं क्योंकि उनको लगता है शायद ये डॉल्स haunted हों। लेकिन इमेजिन आप एक नए घर में शिफ्ट हुए हो और वहाँ से आपको गॉर्गॉयल मिलता है। गॉर्गॉयल को गार्डियनशिप का सिंबल भी माना जाता है ताकि इविल स्पिरिट्स घर से दूर रहें, इसलिए लोगों की नज़र में वो हमेशा से बहुत खौफनाक माने जाते हैं। इसी तरह 2014 में यूएसए में एक आदमी अपने नए घर में शिफ्ट होता है। उस घर का ओनर उससे पहले कोई और था। काफ़ी देर वहाँ रहने के बाद वो नोटिस करता है कि उसके घर के बाहर एक सेलर डोर है। सेलर डोर बेसमेंट में एक छोटे रूम की तरफ निकलता है जो कि पुराने ज़माने में स्टोरेज वगैरह के लिए यूज़ किया जाता था। वो आदमी उस डोर से अंदर जाता है और देखता है कि दीवार के साथ एक वर्क बेंच पड़ा है। वर्क बेंच को हटाने के बाद वो दीवार का पैनल रिमूव करता है और देखता है कि वहाँ पे एक सीक्रेट रूम है जिसको देख के वो काफ़ी शॉक्ड होता है। उसे वहाँ से कुछ टूटी हुई लकड़ियाँ मिली और एक गॉर्गॉयल मिला। उसका कहना था कि वो बहुत creepy था जिसे देख के वो बहुत डर गया था। और वो सिर्फ इसलिए नहीं डरा था कि उसे एक गॉर्गॉयल मिला है, बल्कि वो इसलिए डरा कि ये सब चीज़ें उसे एक सीक्रेट रूम से मिली थीं और ऐसे रूम से जिसके बारे में उसे आज से पहले कभी भी पता नहीं था। उसका कहना था कि अब वो इस चीज़ के बारे में भी डर गया है कि शायद इस घर में और भी बहुत से secret rooms हों। इसके बाद आता है रूम 873। ये रूम कनाडा के एक होटल में था जिसका नाम बैंफ स्प्रिंग्स होटल है। अगर आप वहाँ पे जाते हो और उनसे कहते हो कि आपको रूम 873 में रहना है, वो आपसे कहेंगे कि ये रूम यहाँ पे एग्जिस्ट ही नहीं करता। लेकिन हॉलवे में जाने के बाद देखा जा सकता है कि रूम 874 और 872 हैं, लेकिन उसके दरमियान की जगह खाली है। लेकिन अगर उस वॉल पे नॉक किया जाए तो पता चलता है कि इसके पीछे की स्पेस खाली है और कोई पैनल वगैरह लगा के इसको कवर किया गया है। इससे पहले एक आदमी अपनी वाइफ और बेटे के साथ उस होटल में स्टे करने के लिए आते हैं। वो लोग रूम 873 में रुकते हैं। दिखने में वो फैमिली बिल्कुल नॉर्मल लग रही थी, लेकिन उसी रात वो आदमी अपने बेटे और बीवी को मारने के बाद खुद को भी मार लेता है। होटल मैनेजमेंट को लगता था कि शायद इस इंसिडेंट के बाद लोग यहाँ पे ना स्टे करें, इसलिए वो उस रूम को पूरी तरह रिनोवेट करते हैं। इवन वहाँ के फर्नीचर को भी चेंज कर दिया जाता है। लेकिन इसके बाद उस रूम में जो भी स्टे करने के लिए गया उसका कहना था कि उसका एक्सपीरियंस बहुत बुरा रहा। उनको इस रूम से अजीबो गरीब आवाज़ें आती थी और उनको लगता था कि इस रूम में उनके साथ कोई है। बहुत से लोगों का ये भी कहना था कि उनको दीवारों पे हैंड प्रिंट्स नज़र आए जो कि ब्लड के थे। एक थ्योरी ये भी है कि ये रूम ऑलरेडी haunted था और वो फैमिली जो यहाँ पे रहने के लिए आई थी उस आदमी पे इसका बहुत बुरा असर हुआ, इसलिए उसने खुद को और अपने बीवी बच्चों को मार लिया। इन सब चीज़ों के बाद होटल मैनेजमेंट ये डिसाइड करती है कि इस रूम को परमानेंटली लॉक कर दिया जाए, इसलिए उन्होंने पैनल लगा के उसको बंद कर दिया है ताकि किसी को पता ही ना चल पाए यहाँ पे कोई रूम भी था। इसके बाद आता है 60 रूम्स होटल।
हम लोगों ने बहुत से ऐसे घरों की स्टोरी सुनी है जो कि haunted होते हैं, लेकिन ये एक ऐसा होटल है जो कि बहुत ही ज़्यादा creepy है, जिसे 1893 में डॉक्टर एच एच होम्स ने शिकागो में बनाया, जिसमें टोटल 60 रूम्स थे। इस पूरे होटल में एक भी विंडो नहीं थी और इसमें एक सीक्रेट डंजन भी थी। इन सब चीज़ों को देख के ये तो पता चल ही जाता है कि इसको पैसे कमाने के लिए नहीं बनाया गया था, बल्कि ये स्पेसिफिकली क्रिमिनल्स और सीरियल किलर्स के लिए बनाया गया था और इसमें 10 लोगों को मारा भी गया था। वहाँ पे साउंड प्रूफ रूम्स बनाए गए थे जहाँ से लोगों की आवाज़ का बाहर जाना नामुमकिन था। डॉक्टर होम्स ने लोगों को एक रूम में लॉक किया और वहाँ पे जहरीली गैस छोड़ दी, जिसकी वजह से 10 लोग मर गए। जब डॉक्टर होम्स को अरेस्ट किया गया तो उसने ये कन्फेस किया था कि उसने टोटल 27 लोगों को मारा है, लेकिन सिर्फ 10 लोगों की डेड बॉडी ही मिल पाई। लेकिन एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि उसने टोटल 190 लोगों को मार दिया था। इसके बाद आती है एनेकोइक चैम्बर। इसे वर्ल्ड्स क्वाइटेस्ट रूम भी कहा जाता है और अगर आप यहाँ 45 मिनट से ज़्यादा स्पेंड करते हो तो आप पागल भी हो सकते हो। अगर आप ये सोच रहे हो कि आप इस रूम में जाओगे और रिलैक्स फील करोगे तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि ये रूम आपको बिल्कुल इंसेन कर देगा। ये रूम ओरेफेल्ड लेबोरेटरीज यूएसए में है और यहाँ पे बैकग्राउंड नॉइस इतनी कम है कि इवन ये नेगेटिव डेसिबल्स में है। इसका साइंटिफिक नेम एनिकोइक चैम्बर है और ये कितना scary room है कि यहाँ जो भी कोई ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है उसको बहुत ज़्यादा अजीबो गरीब ख्याल आने लग जाते हैं। इतनी ज़्यादा खामोशी होने की वजह से आप अपनी हार्ट बीट भी सुन सकते हो और कुछ ही देर में आपको अपनी लंग्स ब्रीथिंग की भी आवाज़ आने लग जाती है। इसकी दीवारों को स्टील और कंक्रीट के साथ फिल करके बनाया गया है, जिसके आगे 3 फीट थिक फाइबर ग्लास वेजेस लगाए गए हैं जो कि 99.99% साउंड को एब्जॉर्ब कर लेता है और बाहर और अंदर आने से रोकता है, जो कि बिल्कुल ना होने के बराबर है। बहुत सी कंट्रीज़ ने इसे as a form of torture भी यूज़ करना शुरू कर दिया है, जिसे द वाइट रूम कहा जाता है। यहाँ पे प्रिजनर को कम्प्लीटली आइसोलेट कर दिया जाता है, जिसे खाने के लिए भी वाइट फूड ही दिया जाता है। वो ना तो कुछ सुन सकता है और ना ही वाइट कलर के अलावा कुछ देख सकता है। ये चीज़ बहुत स्कैरी है कि कुछ ही देर में इंसान यहाँ पे रह के पागल हो जाता है और ये ज़्यादा टाइम भी नहीं लेता है। इसके बाद आता है रूम 39। रूम 39 को बहुत ही ज़्यादा स्केरी और डेंजरस कंसीडर किया जाता है। ये नॉर्थ कोरिया की मोस्ट सीक्रेट गवर्नमेंट बिल्डिंग है, जिसे 1970 में बनाया गया और कहा जाता है कि नॉर्थ कोरिया की माफिया इससे हर साल बिलियंस ऑफ डॉलर्स अर्न करती है। यहाँ पे सिर्फ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जा सकते हैं और नॉर्मल इंसान का इसके पास जाना भी पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा फेक डॉलर्स प्रिंट किए गए, जिसकी वजह से यूएस ट्रेजरी को अपना नोट रीडिज़ाइन करना पड़ा। यहाँ हर तरह का इलीगल काम किया जाता है, जैसे कि ड्रग्स खरीदना और बेचना है। 2015 में एक वायरस आया था जिसका नाम द वानाक्राई वायरस था, जिसने 150 कंट्रीज़ में ऑलमोस्ट 1 मिलियन कंप्यूटर्स को टारगेट किया था। ये वायरस कंप्यूटर्स की सारी फाइल्स को लॉक कर देता था और यूज़र से रिक्वेस्ट करता था कि जब तक वो बिटकॉइन एक्सचेंज नहीं करेंगे तब तक वो फाइल्स को अनलॉक नहीं कर सकते।
इस वायरस ने गवर्नमेंट एजेंसीज और बहुत बड़े बड़े बिजनेसेस को टारगेट किया और उनका डाटा हैक करके बहुत से पैसे कमाए। रूम 39 ने लंदन इंश्योरेंस कंपनीज को भी टारगेट किया और उनको फेक इंश्योरेंस क्लेम्स करके उनसे पैसे लिए और जब कंपनीज को इस चीज़ का पता चला तब तक बहुत देर हो चुकी थी। एक्सपर्ट्स का कहना है कि रूम 39 हर साल 1 billion to 5 billion North Korea के लिए बना लेता है और ऑफकोर्स ये पैसे उस कंट्री के गरीब लोगों को नहीं जाते बल्कि किम जोंग उन और उसकी फैमिली को जाते हैं ताकि वो लोग अपनी लग्जरियस लाइफ गुजार सकें या ज़्यादातर पैसे न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम्स पे भी स्पेंड किए जाते हैं। सो गाइज़, ये थी आज की कुछ स्टोरीज़ जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। एज आई ऑलवेज से कि अगर आप लोगों के पास नेक्स्ट वीडियो के लिए कोई आइडिया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए बाय।